किसानों की खाद और डिएपी की समस्या लगतार बनी हुई है बल्लबगर के अनाच बंडी में बनाई कई किसान इफको सेंटर पर आज भी किसानों को खाद OTP ना मिलने पर वहां से वापस लोटना पड़े किसानों का कहना है कि पिछले 15 दिनों से ऐसे ही किसानों को सेंटर से बहका कर वापस भीच दिया जाता है बार बार बस अधिकारियों का कहना है कि दो चार दिन बार कॉल आएगा तो मिलेगा फिछले 15 दिनों से ऐसे ही किसानों को दिखा दिया जाता है किसानों ने कहा कि अगर खेत में डियेपी खाद नहीं डाला तो फसल और गुवाई का समय ऐसे ही आगे बढ़ता रहेगा इसलिए अधिकारियों को जल से जल इस समस्या का समधान करना चाएगी पर डिकन पराइवेट दुकानों के मिल रहा है तो या तो चॉदैसोरूपे का दे रहे हैं, आ दे लिए पंद्रही सो का दे रहा है और उससे जादा का दे रहा है Oriya उसके साथ में कोई जिंग की डेली लगा के दे रहा है, वो परीबन 17 begged me ka बढ़ रहा है तोーん सरकारी रेट की बात करें तो 1360 रुपेगा आद ना मिलने से समय पे जो है पिजाई नहीं हो पा रही है खेतों के जो पहले तयार किया हुआ है वो समय निकड़ा जा रहा आप पड़ेवा करख्या वो सूप रहा है समय पे सरकारी होता हम इजाए और घाद की कोई घात की कोई कमें अब जैसे यूरिया है तो अब समय है कुछ विजाई जो पहले की है उसमें यूरिया कि जड़त है तो अभी यूरिया भी नहीं है मेरा नाम नरंजनेट। सीकरी के बास नंग लगा उन से हे योरिय टेपी। नहीं मिलगें। घ्यमकी जियन के लेट हो रही है JIN तो हुआ